नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं डॉक्टर दिलीप। और कैसे हैं आप सभी? आज का जो टॉपिक है वो गुरु की बदली चाल, मतलब गुरु जो अब तक वक्री चल रहे थे, रेट्रोग्रेड चल रहे थे, ऐसा लग रहा था कि जैसे वो पीछे जा रहे हैं, वो सीधा चलने लगे हैं। तो गुरु सबसे ऑस्पिशियस ग्रह हैं, सबसे शुभ ग्रह हैं। गुरु के पास हमारे कह सकते हैं फैमिली, पैसा, धन, बुद्धि, सुख, समृद्धि, पुत्र पुत्री मतलब संतान सुख, स्त्री के लिए जो पति होते हैं उनको भी गुरु दिखाते हैं। तो एक तरह से एक अकेला ग्रह ऐसा है जिसके पास बहुत सारे कारकत्व हैं, जो बहुत सारी चीज़ें डिसाइड करता है। एक अच्छा गुरु कुंडली में बहुत कुछ आपको दे सकता है, और अगर गुरु खराब हो तो प्रॉब्लम भी काफ़ी आ सक, आ सकती है उसकी वजह से, शादी का, बच्चों का, सुख का, और इसके साथ साथ बुद्धिमत्ता, फ्यूचर को देख पाना, अच्छे निर्णय ले पाना, ये सब गुरु के अंदर आता है। अगर हम कुंडली में भी देखें, जैसे ये आपकी कुंडली है, तो ये कर्क चार नंबर जो लिखा है यहाँ पर पहले भाव में ये दिखाता है कि ये कर्क लग्न है। अगर आपका चंद्रमा वहां पर है जहां पर चार नंबर लिखा है, तो इसका मतलब होगा कर्क राशि है। लग्न का मतलब होता है विवेक, इंटेलेक्ट, और चंद्रमा का मतलब होता है चंद्रमा मनसो जाता, मन, इमोशन, कैसा हमको महसूस होता है, कैसा हमको फील होता है। तो प्रेम हुआ, दुख हुआ, सुख हुआ, ये सब चीज़ें मन से, चंद्रमा से ज़्यादा अच्छा दिखती हैं। और कैरियर हुआ, बिजनेस हुआ, तरक्की हुई, इंटेलेक्चुअल जो चीज़ें हैं, जो मटेरियलिस्टिक ज़्यादा चीज़ें हैं, वो लग्न से ज़्यादा अच्छा रहता है। तो दोनों के लिए ही है। तो गुरु जो हैं आपके छठे भाव में अब तक जो थे वक्री थे, तो देखिए हेल्थ का थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता था, थोड़ा सा हो सकता है हेल्थ उतनी अच्छी ना रही हो। वक्री ग्रह अगर आपका छठे भाव में है, रोग, ऋण, शत्रु, आपको ऋण लेना पड़ा हो, आपको किसी को पैसा दिया हो वापस ना आ रहा हो, पिछले समय में ऐसी कुछ चीज़ें रही होंगी, ऐसा हो सकता था। इसके साथ साथ यहाँ पर बैठे हुए गुरु ऐसे बिहेव कर रहे थे जैसे वो पंचम में हो, तो एक तरह से यात्राएं कराने की कोशिश कर रहे थे, कुछ थोड़ा बहुत लाभ भी उन्होंने कराया होगा। और आपने कुछ ना कुछ धर्म के कार्य भी किए होंगे, इस तरह का चल रहा था। क्योंकि जब कोई ग्रह वक्री होता है वो ऐसे रिएक्ट करता है जैसे कि वो पिछले भाव में, स्टडी भी आपकी ठीक रही होगी, तो ये कुछ चीज़ें रही होंगी। पर अब जो गुरु हैं वो वक्री से डायरेक्ट होने वाले हैं, तो ओवरऑल अगर हम देखें कि जब भी जो कि दूसरे भाव का कारक है, पंचम भाव का कारक है, नवम भाव का, ग्यारहवें भाव का, मतलब कि धन का, क्रिएटिविटी का, बच्चों का, हस्बैंड का, भाग्य का, यात्राओं का, आपकी फुलफिलमेंट ऑफ डिज़ायर का जो कारक है वो वक्री था, और अब क्या हो रहा है, डायरेक्ट हो रहा है, मार्गी हो रहा है। तो इन चीज़ों में कुछ ना कुछ सुधार आएगा, इन चीज़ों में कुछ ना कुछ अच्छा ही आएगी। इसके अलावा अगर हम गुरु की दृष्टि की बात करें तो यहाँ से जो गुरु हैं आपके एक दो तीन चार पाँच, अपनी जो पंचम दृष्टि है आपके कर्म क्षेत्र पर अब ज़्यादा डालेंगे, क्योंकि अब वो डायरेक्ट हैं, अब वो मार्गी हैं, तो आपके कार्य के क्षेत्र में बढ़ोतरी होगी, कार्य ज़्यादा आएगा, रेस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा आएगी, मेहनत करने को ज़्यादा मिलेगा। तो उससे हटना नहीं है, उससे डरना नहीं है, उससे ये नहीं कहना कि अब कार्य इतना बढ़ गया, काम इतना बढ़ गया है, क्योंकि काम बढ़ेगा तो आपको सीखने को ज़्यादा मिलेगा, आप डेवलप्ड होंगे, आप नई चीज़ें सीखेंगे। तो एक अच्छी बात है कि कार्य बढ़ रहा है, कार्य चेंज भी हो सकता है, कार्य में बदलाव भी आ सकता है। आप कोई कार्य चेंज कर सकते हैं या उसमें बदलाव आ सकता है। आप किसी कार्य की तलाश में थे तो वो करा कार्य आपको मिल भी सकता है। इस तरह की यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बन रही है। जो बारहवें भाव पर जो दृष्टि पड़ रही है वो एक तरह से अच्छी दृष्टि है। ये क्या करेगी, आपका बढ़ाएगी खर्चा, खर्चा बढ़ाएगी। आप आ, खर्चा बढ़ाएगी, पर वो जो खर्चा होगा वो अच्छी चीज़ों पर होगा, जैसे कहीं मंदिर जाना है, किसी टूरिस्ट प्लेस पर जो कि धार्मिक है, कुछ इस तरह का, या कुछ दान पुण्य करना है, इस तरह का कुछ खर्चा, या किसी की हेल्प करना है, उस तरह का आप कोई खर्चा करेंगे। या फिर दान पुण्य में पक्षियों को दाना देना, गाय को दाना देना, का कुत्तों को कुछ, कुत्तों के लिए कुछ करना, या फिर कौवों के लिए कुछ करना, या किसी भी जीवित व्यक्ति, मतलब कोई ऐसा पुण्य का काम, कोई घर में यज्ञ कराना, कुछ इस तरह का आ, कथा कराना, कुछ इस तरह की चीज़ें होंगी। कब होंगी? तेरह तारीख के बाद जो है गुरु जो है डायरेक्ट हो रहे हैं, तो ये इस तरह की संभावनाएं हैं। गुरु की दृष्टि जो धन भाव पर है, जो वाणी का भी भाव है, तो वाणी के थ्रू, आपके बोलने के थ्रू, जिस तरह से आप बोलते हैं, जो आपके कहने का बोलने का नज़रिया है, उसमें सुधार आएगा, उसमें काफ़ी बुद्धिमत्ता झलकेगी कि आप जैसे कि कोई बुद्धिमान व्यक्ति बोल रहा हो। एक तो ये बात है। दूसरा, आप निर्णय सही ले पाएंगे और परिवार के बीच में जो परिवार के लोग हैं आपस में, उनमें आपस में बनेगी अच्छा, मतलब एक दूसरे को समझ पाएंगे। और धन में वृद्धि होगी, धन के जो सोर्सेज हैं वो बढ़ेंगे। इस तरह को हमारे गुरु दिखा रहे हैं। देखिए गुरु जो होते हैं, गुरु जो ग्रह है वो बुद्धि का ग्रह है। सबसे पहले कहते हैं ना, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरु देव महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो गुरु साक्षात ब्रह्म है, गुरु साक्षात ईश्वर है। ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि हमारा जो धर्म है वो सिंबॉलिक है। हम जब किसी मूर्ति की भी पूजा करते हैं तो क्या दर्शाती है, किस एनर्जी को दर्शाती है, ये जो सुप्रीम है उसकी कौन सी डायमेंशन को वो दर्शाती है, हम उसकी पूजा करते हैं। हर एक चीज़ का एक अर्थ होता है। तो गुरु को इतना रिगार्ड इसलिए दिया गया कि हम वास्तव में उस गुरु की नहीं, उस फिजिकल व्यक्ति की नहीं, उस ज्ञान की पूजा कर रहे हैं। इंटेलिजेंट, विवेक, बुद्धिमानी, वो जो ज्ञान हमें उससे मिल रहा है, हम उसकी पूजा करते हैं, हम उसके सामने झुकते हैं। और ज्ञान साक्षात ईश्वर है, माता सरस्वती है। ओम ऐम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे में जो अयम जो बीज मंत्र है वो साम जो खुद महासरस्वती है उनका है। ईश्वर की जो एक डायमेंशन है वो है इंटेलिजेंट, बुद्धि, विवेक। तो जब इसीलिए गुरु के सामने झुकना चाहिए। कुछ लोग इस बात को बड़ा ऑड समझते हैं, ऐसे कैसे झुकेंगे, मतलब वो भी इंसान है, मैं भी इंसान हूँ, अहम ब्रह्मास्मि और त्वमेव असि, वो भी ईश्वर है, मैं भी ईश्वर हूँ, पर हम उसके सामने नहीं, ज्ञान के सामने, विद्या के सामने। इसीलिए जब भी कोई आपको ज्ञान ग्रहण करना होता है, चाहे वो किसी से भी हो, चाहे वो आपसे छोटा व्यक्ति हो या बड़ा व्यक्ति हो, स्टेटस में, जो कि आजकल छोटे बड़े का, तो अगर आपको कुछ सीखना है तो आप उसे तभी सीख पाएंगे जब आप रिसेप्टिव मोड में होंगे, जब कुछ सीखना चाहते होंगे, जब आप सीखने के लिए तैयार होंगे, जब आप सीखने के लिए झुके हुए होंगे, क्योंकि पानी ऊपर से नीचे आता है। ये सब सिंबॉलिक चीज़ें हैं कि अगर आप एरोगेंट मोड में हैं, अगर आप झुके हुए नहीं हैं, अगर आप सीखना नहीं चाहते हैं, तो वो वाली बात हुई कि पहले से ही जो अगर डब्बा भरा हुआ है पानी, तो उसमें कुछ भी डालो, कुछ मतलब नहीं है, उसके कुछ समझ में नहीं आने वाला, क्योंकि आप तो पहले से ही रेडी हैं। तो वो बातें मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये सारी बातें आपको इन चीज़ों में यूज करनी है, कार्य के वक्त, दान करते वक्त और धन में, कि आपको रिसेप्टिव होना है, कार्य में लोगों को समझना है, लोगों से कुछ सीखना है। वहाँ पर आपके बॉस होंगे, आसपास वाले होंगे, आपके कलीग होंगे, तो उनसे चीज़ों को सीखना है, ज्ञान प्राप्त करना है और फिर अपने लिए यूज करना है। उस सीखने के लिए आपको झुकना पड़ता है, तो प्यार से झुकिए, श्रद्धा से झुकिए, क्योंकि तभी आप कुछ सीख पाएंगे और फिर आप आगे बढ़ेंगे, फिर आप दूसरों को कुछ सिखा पाएंगे। इस तरह से ठीक इसी वक्त जब आप दान देते हैं, जब आप किसी को कुछ देते हैं, पुण्य कर्म करते हैं, तब भी झुक के करना चाहिए, क्योंकि आप उसको नहीं दे रहे हैं, आप ईश्वर को ही दे रहे हैं।
क्योंकि भगवत गीता में भगवान कृष्ण ने कहा है कि सब कुछ मेरे अंदर है और मैं सबके अंदर हूँ। तो जब आप किसी को दान करते हैं तो उसके साथ साथ आप एक उस ईश्वर को भी, उसके प्रति भी नतमस्तक हो रहे हैं, उसमें आप ईश्वर भी देख रहे हैं। और जो धन का है कि धन कमाते वक्त भी आपको बड़ा आ, एक तो यह कि ईगो में नहीं होना चाहिए, ये एक बहुत बड़ी बात है कि समय समय की बात होती है, समय समय की बात होती है। वही राम जिनको चौदह वर्ष के लिए वनवास भेज दिया गया, उन्हीं को पहले दिन क्या मिलने वाला था? राजपाट मिलने वाला था। और उसके बाद भी रामचंद्र जी से सीखे, उसके बाद भी जब उनसे कहा गया कि भाई आपको आपका राज्य नहीं मिलेगा, आपको चौदह साल के लिए वनवास जाना पड़ेगा, तो उन्होंने क्या कहा कि जो आज्ञा पिताजी या जो आज्ञा माताजी, ये कोई बात ही नहीं है। मतलब वो व्यक्ति जिसको पूरे भारतवर्ष का राज मिलना हो, जब उससे कहा गया तो उसने इस तरह का आंसर किया। तो क्या उसके दिमाग में रहा होगा? बहुत योग्य थे राम, सब उनको चाहते थे, सब मानते थे, बुद्धिमान भी थे, पर फिर भी उन्होंने ऐसा डिसीजन लिया क्योंकि वहाँ वही सही था। तो ये सब इसी कारण फिर वो बाद में ग्यारह हजार वर्ष उन्होंने राज्य किया, जो मैथोलॉजी कहती है। तो चौदह साल का वनवास मिला, पर उसके बाद ग्यारह हजार का राज भी उन्हें मिला, क्योंकि उन्होंने गुरु के गुणों का कह सकते हैं कि पालन किया। क्योंकि उस समय वो समझ पाए कि अभी फ़िलहाल में अगर वो ऐसा कहते हैं तो भाइयों के बीच में प्रॉब्लम आएगा, भरत हैं, ये हैं, हो सकता है कोई बात, और माता पिता अगर ऐसा कह रहे हैं तो उन्होंने वही सही समझा। उन्होंने इस चीज़ को प्रियोरिटी दी कि माता पिता, हमारा जो परिवार है वो उस राजपाट से कहीं ऊपर है, वो ऐसा कह रहे हैं तो ऐसा करते हैं, और जंगल के लिए चले गए और उसने ही उनको भगवान श्री राम बनाया। बाद में फिर वो चक्रवर्ती राजा बने और आज भी हम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कह के उनकी पूजा करते हैं। तो ये सारे जो गुण हैं ये गुरु के गुण हैं। भगवान राम का गुरु लग्न में चंद्रमा के साथ बैठे उच्च के, उनके यहाँ उनमें उनके अंदर मंगल के गुण भी थे, जिस पे कभी बाद में करेंगे, पर ये बात उनके गुरु के गुणों की थी। तो जिस तरह से गुरु इन भावों को देख रहे हैं, तो अगर इन गुणों को आप अपने अंदर लाएंगे तो गुरु आपके लिए शुभ रहेंगे, अच्छे रहेंगे, उसका आप ज़्यादा रिजल्ट ले पाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर उसका थोड़ा कम, मतलब रेमेडी के साथ, मंत्रों के साथ और ट्रांजिट के साथ साथ कर्मों में सुधार लाना आवश्यक है, तभी आप उस ट्रांजिट का पूरा लाभ उठा पाएंगे। क्योंकि गुरु टेस्ट भी करते हैं, परीक्षा भी लेते हैं। शनि ही सिर्फ परीक्षा नहीं लेते। बहुत से लोगों को इस समय ये भ्रम है कि सिर्फ शनि परीक्षा लेते हैं, नहीं, गुरु भी परीक्षा लेते हैं, पर उनका थोड़ा ढंग दूसरा होता है। शनि प्रॉब्लम दे के परीक्षा लेते हैं, गुरु धन दे के परीक्षा लेते हैं। पैसा आएगा, पर ऐसा हो सकता है ऐसी भी अपॉर्चुनिटी आए कि वो बहुत सही तरीके से ना हो, और आप उसको क्या करते हैं, आप उसको आप मना कर देते हैं तो फिर सही तरीके से और पैसा आएगा। अगर आप उसको अपना लेते हैं तो फिर बाद में प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो गुरु भी परीक्षा लेते हैं, पर ढंग दूसरा है। गुरु बहुत दयालु हैं, अगर आप गलती मान लेते हैं तो वो ऐसे ही माफ़ कर देते हैं कई बार। और शनि चाहते हैं कि भाई सज़ा तो मिलनी चाहिए, उसके बाद फिर माफ़ी होगी। तो ये था कर्क राशि के लिए। मुझे यहाँ लिखना चाहिए था वैसे तो, ये कर्क राशि के लिए है हमारा, लिख देते हैं। देखिए कर्क, कर्क राशि कर्क लग्न के लिए जो गुरु की चाल बदली है उसके बारे में थोड़ा डिटेल था, थोड़ा उसके बारे में बताया था। और मुझे आशा है आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, जो घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, तो प्लीज़ फॉलो, प्लीज़ लाइक। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।